इस बच्चे ने क्वानिज़ेशन टॉपिक नहीं पड़ा है अभी इस वीडियो को पॉस करें हटा दें और पहले टॉपिक क्वान्टाइजेशन ऑफ चार्ज पढ़ लीजे मेरा पहला कोश्चिन क्या है एक आदमी ने बाल को कॉम किया ड्राइडे पे एक परसन कॉम इस एर उन अ ड्राइडे जब उसने बालो को कॉम किया तो 10 की पावर 22 10 इस पावर 22 इलेक्ट्रोंस ट्रांसवर हो गए कहां से? हेर से किस पे? कॉम पे कॉम पे इलेक्ट्रों ट्रांसवर हो गए ठीक है? स्टिक हो गए उस कॉम पे कितना चार्ज है? एक कोशन तो यह है दूसरा कोशन क्या किसी बाडी पे 8 इंटू 10 इस पावर माइनस 8 कॉलम चार्ज हो सकते है? देखते इंग कोशन को आईए आंसर फर्स्ट पहला कितने इलेक्ट्रों ट्रांसवर हो गए है? यहाँ पर बताया कितने N की वैल्यू देदी तुम्हें कितने 10 की पावर 22 इतने इलेक्ट्रों ट्रांसवर हो रहे है और क्या पुछा? calculate the charge कितना चार्ज ट्रांसवर होगा? तो फॉर्मुला क्या होगा? Q equals to फॉर्मुला होता है Q equals to plus minus N E यहाँ minus आएगा मेरे भाई क्योंकि बात हो रही है किस पे? कॉम पे हेर से निकले तो हेर पे तो आना था positive charge और कॉम पे आना है negative charge तो Q equals to minus N E Q equals to minus N की वैल्यू 10 is to the power 22 charge of electron 1.6 into 10 to the power minus 19 तो मेरे भाई answer मेरे प्यारे बच्चेों answer आजेगा minus 1.6 into 10 is to the power 3 कूलम यह आपका पहला numerical है minus 1.6 into 10 to the power 3 कूलम मज़ा आगया simple था question था सारे करेंगे tension मत लो जितने numericals हैं आपको मैं कसम खाके कह रहा इस साल एक-एक numerical जो आपकी books के अंदर है वो मैं अपने चैनल पर करवा दूँगा दूसरा question था can a body contain 8 into 10 to the power minus 18 कूलम charge क्या किसी body पे इतना charge हो सकता है तो ज्यान देना जब भी question आए कितना charge कितना charge क्यों निकालना है क्या निकालना है क्यों कितने electron यानि N निकालना है can a body contain 8 into 10 to the power minus 18 कूलम charge क्या किसी body पे इतना charge हो सकता है तो आप simply formula लगा हो Q equals to N E क्योंकि आप हमें यह निपता क्या plus है या minus है positive charge भी हो सकता है body के पॉजिटिव चार्ज भी हो सकता है body के पर negative charge भी हो सकता है आप value लगा हो 8 into 10 to the power minus 18 यह पता करना है N charge of electron 1.6 into 10 to the power minus 19 यहां से N की value निकाल लो 8 into 10 to the power minus 18 upon 1.6 into 10 to the power minus 19 minus 19 minus 18 से cancel हो गया और 10 आया point हटा तो यहां 10 आया 16 5 जा 85 तो N की value आई 50 यानि की 50 electron या तो body से निकले होंगे या 50 electron body को मिले होंगे तो हमारा question था can our body contain इतना charge क्या किसी body पर इतना charge हो सकता है तो आपका answer होगा yes इतना charge हो सकता है लेकिन अगर यही chance by chance मालो मेरा answer ऐसा आ गया होता 15.2 divide करने के बाद answer आ गया होता 50.2 50.5 50.8 कुछ भी points में आ गया होता तो आंसर होता नो क्योंकि भी या charge quantized है unit में पढ़ा था वीडियो में पढ़ा था मैंने आपको वीडियो में बताया था 2 electron transfer हो सकते है 10 electron transfer हो सकते है 50 electron transfer हो सकते है fraction में point में charge transfer नहीं होता तो इसका answer 50 electron transfer हो रहे है या आ रहे है Yes इतना charge transfer हो सकता है Thank you